नमस्कार बच्चों, कैसे हो? एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक अभिनंदन और स्वागत। मैं Sunita Sharma आपके लिए एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हूँ, भक्ति काल। देखिए, हम बात कर रहे हैं हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के पेपरों की और उसमें हिंदी, अब की बार हिंदी देख के तो सबके यही हो गया था, पता नहीं कहाँ से आई है, कहीं और से नहीं भाई, हिंदी साहित्य से आई है। और चलिए उसी की तैयारी करते हैं हम। अब भक्ति काल से संबंधित एक आधा प्रश्न आता है, अब की बार भी था कुछ, एक पेपर एक दो में था, एक दो में कुछ मोड़ तोड़ के पूछा गया था। कई बार सीधा सीधा आता है, कई बार उल्टा पुल्टा आता है। तो मुख्य मुख्य बिंदु है उनको मैंने यहाँ कवर किया है, इसको ध्यान से देखिए क्योंकि बेसिक चीज़ें हमें सीखनी है। प्रश्नोत्तर फिर चाहे कोई भी आ जाए, अगर हमें बेसिक चीज़ें याद है तो। तो सबसे पहले बात करते हैं हम भक्ति काल के काल निर्धारण की। अब आपको एक बात बता देना चाहती हूँ, आम बच्चों के लिए नई बात होगी, लेकिन हिंदी वालों को तो पता है, हिंदी का जो काल विभाजन है वो संवत के अनुसार किया है ज़्यादातर ने आचार्यों ने। और यहाँ पर ये जो हम काल विभाजन जिसकी बात करें जो सबसे ज़्यादा मान्य है वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का काल विभाजन मान्य है। तेरह सौ पिचहत्तर संवत से लेके और सत्रहवीं, ये सत्रह सौ है, ये सौ टाइपिंग में थोड़ा गड़बड़ हो गया, एक का नहीं है यहाँ पे, इसको एक के को नहीं देखना। सत्रहवीं विक्रमी संवत तक है, यानी कि आप यूँ मान के चलो कि जो आपके सन है उसमें से आप, इसमें से अगर आप सत्तावन माइनस करोगे तो सन निकल आएगा। सन और विक्रमी संवत में सत्तावन साल का फर्क होता है, ध्यान रखना है हमें। तो अगर सन में पूछी गई तो सत्तावन प्लस माइनस कर दो और विक्रमी में पूछी गई है तो प्लस आते हैं, सन पीछे चलता है विक्रमी संवत से। तो तेरह सौ पिचहत्तर से सत्रह सौ विक्रमी संवत तक का समय जो है वो भक्ति काल को दिया। और डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन ने जो है भक्ति काल को हिंदी काल का स्वर्ण युग कहा है, ये इंपॉर्टेंट बात है, इसलिए ध्यान रख लेना। किसने कहा है? जॉर्ज ग्रियर्सन ने। उन्होंने कहा है कि भक्ति काल जो है वो हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग है। तो अब देखिए स्वर्ण युग क्यों है, इसमें क्या ऐसी खास चीज़ें थी, इसकी मुख्य मुख्य बातों को मैंने यहाँ पे लिया है। हिंदी वालों के लिए तो है ये चीज़ इंपॉर्टेंट, आम बच्चों के लिए भी है, क्योंकि प्रश्न जो अधिकतर पूछे जाते हैं इस प्रकार के पेपरों में, जैसे अभी सचिव के में पूछे गए थे, तो ये मोटी मोटी चीज़ों को उठाया जाता है, जैसे कि उसमें भी उठाया गया था। तो चलिए हम पढ़ते हैं आगे टॉपिक की तरफ देखते हैं क्या है इसमें। भक्ति काल का यदि आरंभ की बात करें तो दक्षिण से माना जाता है, यानी कि भक्ति कहाँ जन्मी, दक्षिण में जन्मी। और इसमें जो दक्षिण में कौन थे, आलावार भक्त थे, जिनको वैष्णव कहा जाता था, यानी कि विष्णु भगवान को मानने वाले, उनको वैष्णव कहा जाता था। और दूसरे थे नयनार, जिनको शैव कहते थे, शैव का मतलब शिव को मानने वाले। तो दोनों चीज़ें हो सकता है आपको ये पहले आपने कभी नहीं सुनी हो, ये स्पष्ट हो जाएगी। आलावार भक्त जो थे वो वैष्णव थे और नयनार जो थे वो शैव थे, यानी कि वो शिव को मानते थे नयनार, और आलावार विष्णु को मानते थे, ध्यान देना आप। अब जो ना आलावार भक्तों की संख्या बारह थी, कई बार उसकी संख्या पूछ ली जाती है, हिंदी वालों के लिए तो खास इंपॉर्टेंट है ये चीज़ की उनकी संख्या कितनी थी, बारह थी। और उन्होंने जो गाए पद जो भगवान के जो भजन करे उन सारा का संग्रह जो है वो दिव्य प्रबंधम नामक से जो संग्रह है उसमें है। क्या नाम है? दिव्य प्रबंधम। दिव्य मतलब कोई भगवान का नाम लगा लो, कोई दिव्य दृष्टि लगा लो, दिव्य कोई चमत्कार लगा लो, और प्रबंधम मतलब उनका प्रबंध किया गया है। आप अपने मोटे मोटे इस तरीके से समझ लो। प्रबंधम का मतलब हमें नहीं समझना क्या करना है क्या है इसका, हमें ये समझना है कि उसको दिव्य प्रबंध यानी कि भगवान की जो वाणियाँ थी उनकी गाई हुई भगवान के प्रति वो सारी एक संग्रह में इकट्ठी करी गई है और उसका नाम है दिव्य प्रबंधम। भक्ति काल के अगला पॉइंट हमारा भक्ति काल के विभिन्न मतदाता और मत यानी कि मतदाता है मत को देने वाले, ये मतदाता वोट डालने वाला मतदाता नहीं भाई, ये मत और ये मत, मत का मतलब संप्रदाय, जो उन्होंने संप्रदाय बनाए थे ना, जो अलग अलग संप्रदाय, अब की बार पूछा गया था संप्रदाय, इसीलिए मैंने इस टॉपिक को टच किया है। तो ये अब हमें देखना है वो संप्रदाय जो पूछा गया था वो तो ठीक है, कोई भी पूछ लिया जाए, वैसे तो बहुत सारे हैं लेकिन मुख्य मुख्य हमने यहाँ उठाए हैं जिनको आप याद रखोगे। अब उनको देखिए एक दूसरे से जोड़ के याद रखना कैसे रखोगे आप। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहली बात आती है जो आदि गुरु भी कहते हैं, इनको क्या कहते हैं? आदि गुरु, शंकराचार्य को। शंकराचार्य को आदि, जिसने चार पीठों की स्थापना की थी, जो हमारे सनातन धर्म के अनुसार जो चार पीठ है उनके स्थाप संस्थापक शंकराचार्य थे। लेकिन वो जो शंकराचार्य थे वह अद्वैतवाद को मानने वाले थे, वो परब्रह्म को ही सत्य मानते थे और वह अद्वैतवादी थे, यानी कि वो जो है ना वो एक ईश्वर में विश्वास करते थे और वो कहते थे बाकी सारी चीज़ें झूठ है, संसार भी झूठ है, ये मूर्तियाँ भी झूठ, सब कुछ झूठ है, सिर्फ एक आत्म यानी कि ब्रह्म जो है अंदर बैठा हुआ भगवान ही सत्य है, उनका ये मानना था और उनके मत का नाम था अद्वैतवाद। अब आपको कैसे जोड़ना है, ये ये जोड़ना है शंकराचार्य को हमने क्या कहा? आदि गुरु, आदि गुरु है और अद्वैतवाद ऐसे शुरू होता है, तो इस तरह करके आप इससे जोड़े तो आदि गुरु के साथ अद्वैतवाद करके जोड़ सकते हो। इस प्रकार आपको याद रहेगा ब्रह्म ही सत्य है, यानी कि ब्रह्म को ही सब कुछ मानते थे वो, पर ब्रह्म यानी कि परमात्मा को ही ब्रह्म माना है उन्होंने और वही कहा है सत्य, बाकी सब झूठ है। दूसरे अगर नाम आता है हमारा आचार्य रामानुजाचार्य का नाम आता है और उनका जो मत था वो विशिष्टाद्वैतवाद था। अब रामानुजाचार्य, एक तो राम और फिर चार्य यानी कि रामाचार्य, ऐसे करके इसको देख लो, यानी कि राम का आचार्य ऐसे करके देख लो। वैसे तो इसका अर्थ ये नहीं होता, लेकिन हमें देखना है अपना याद करने के लिए। और विशिष्ट यानी कि राम तो है ही अच्छा श्रेष्ठ है, लेकिन राम का भी आचार्य और उसके साथ लग गया तो वो विशिष्ट हो गया, और इस प्रकार विशिष्टाद्वैतवाद ये इसके साथ ही था, ये अलग हो गया यहाँ टाइपिंग में, जिसको एक नाम और दिया श्री संप्रदाय। अब श्री जो है वो क्या है? लक्ष्मी, यानी कि सीता का अवतार जो था वो लक्ष्मी का माना जाता है, और राम क्या है? राम है। तो इस प्रकार करके आप श्री जोड़ सकते हो इसके साथ, तो श्री संप्रदाय हो गया, ये इस प्रकार याद रहेगा आपको। रामानुजाचार्य के साथ विशिष्टाद्वैतवाद लगा हुआ है और श्री संप्रदाय, श्री को लक्ष्मी से जोड़ के देख लो आप, विशिष्टाद्वैतवाद, राम का राम और आचार्य यानी कि बहुत बड़ा, इस प्रकार करके, या आप किसको ऐसे भी देख सकते हो, राम का जन्म लेकर भगवान ने जो है ना विशिष्ट चरित्र निभाया था और यहाँ भी ये विशिष्ट द्वैतवाद है, तो इस इसको जोड़ के याद कर सकते हो। वैसे रट्टे मारोगे याद नहीं रहेगा, आपको जोड़ जोड़ के याद करना है।
इसका जो उद्देश्य था वो इन्होंने जो मत दिया है, निचोड़ है पूरे का, एक लाइन में मैंने देने की कोशिश की है। भक्ति को ही इन्होंने मोक्ष मानना था और कहा था कि भक्ति से ही परब्रह्म की प्राप्ति हो सकती है। अब लोग राम की भक्ति करते हैं और राम को श्रेष्ठ मानते हैं और कहते हैं कि उसी से ब्रह्म मिलता है, तो आप ये इस प्रकार इसके साथ जोड़ लो। श्री संप्रदाय का मत यही है। उसके बाद ये आ, हमारा है अगला आचार्य निम्बार्काचार्य। निम्बार्काचार्य जो था, इनके मत या संप्रदाय का नाम है द्वैताद्वैतवाद। द्वैताद्वैतवाद जिसको भेदोपभेद भी कहते हैं। अब निम्बार्काचार्य, नींब आप इसको लगा के या निम्बाक लगा के कर लो, आचार्य तो था ही था। द्वैताद्वैत इसको एक ऐसे करके याद कर लो आप, एक तो करेला दूसरा नीम चढ़ा, द्वैता द्वैत यानी कि दो दो द्वैत, और निम्बार्काचार्य निम्बक इसको करके याद कर लो, या इसको जो है ना आप निम्बोरी से जोड़ लो, या आप इसको जो है ना आपका कोई और किसी का नाम हो तो उससे जोड़ के भी याद कर सकते हो। और इसका नाम था भेदोपभेद, द्वैता द्वैत मतलब भेदोपभेद इसका दूसरा नाम था। सभी के दो दो नाम है। और इसका उद्देश्य जो था, इन जो स्थापना की जो विशेषताएं थी, राधा कृष्ण की युगल मूर्ति की पूजा पर बल दिया इन्होंने। कहा कि राधा कृष्ण के युगल मूर्ति की पूजा करके, दोनों के एक साथ पूजा करके ही हम इस संसार से पार पा सकते हैं, ऐसा इन्होंने कहा था। उसके बाद अगले गुरु का नाम आता है हमारा मध्वाचार्य। मध्वाचार्य और इनके वाद का नाम है द्वैतवाद। अब मध्वाचार्य, मध्व यानी कि यहाँ पर देखिए मध्व आचार्य, ऐसे करके देख लो, द्वैतवाद। अब पहले वाला क्या था, द्वैताद्वैत था, अब ये है द्वैतवाद। अब इसको जो है ना मध्व वै वैसे जो है वो द्वैत इस प्रकार करके जोड़ लो, या इनका नाम जो है तीन वर्णों का है, द्वैत भी तीन वर्णों का है, वाद तो है ही है। ये मधवा तीन वर्ण है और ये द्वैत तीन वर्ण है, इसमें दय आधा है, इसमें धय आधा है, और इस प्रकार करके जो है इसमें वाह बड़ा हो गया, इसमें वही पर बड़ा हो गया, इस प्रकार करके एक दूसरे से जोड़ सकते हो। इसका नाम इन्होंने दिया ब्रह्म संप्रदाय। ये भी तीन जो है, एक ब्रह्म जो है हमारा नीचे हलंत वाला आ जाएगा ब्रह्म संप्रदाय, ये भी जो है ना तीन वर्णों में देख सकते हो आप। इसमें क्या था, भगवान श्री कृष्ण के आठ गुणों से युक्त भगवान श्री कृष्ण को सर्वोच्च माना था, और इन्होंने आठ समय भगवान की भक्ति पर बल भी दिया था, जिसमें बाद में इनके बेटे ने जो है ना अष्टछाप कवियों की स्थापना की थी, और श्रीनाथ जी के मंदिर में आठ समय पूजा होती थी। तो आठ गुणों से संपन्न श्री कृष्ण को ही सर्वोच्च मानते थे, कहते थे उसकी भक्ति से ही हम परब्रह्म को या परमात्मा को पा सकते हैं। तो इस प्रकार हमारा अगला देखिए, अगला है आचार्य। इससे पहले हम हम आगे बढ़े तो एक बार आपसे आग्रह है कि आपने अगर लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि लाइक करना अक्सर हम भूल जाते हैं। भूरी भूरी प्रशंसा तो खूब करते हैं आप कि बहुत अच्छी वीडियो थी जी, अच्छा है, अच्छा लगता है, लेकिन लाइक नहीं करते, लाइक बहुत कम आते हैं, और इससे यूँ लगता है कि पता नहीं ये वीडियो बनानी चाहिए कि नहीं। तो इसलिए ध्यान रखा करो, थोड़ा सा लाइक अवश्य कर दीजिए और अपने बंधु बांधवों के पास शेयर भी कर दीजिए ताकि सबको इसका लाभ हो सके, और जो नए मित्र नए बच्चे आए हैं वो सब्सक्राइब करें और आगे बढ़े। देखिए अगला है हमारा आचार्य वल्लभाचार्य जी।
वल्लभाचार्य जो थे, आचार्य जो पीछे हमारे क्या थे, मध्वाचार्य, उनके पुत्र थे वल्लभाचार्य। तो इन्होंने जो क्या था, अपने पिता की गद्दी संभाली और इन्होंने फिर एक नया वाद, एक नया जो न संप्रदाय की स्थापना की, जिसको कहा शुद्धाद्वैतवाद। क्या कहा? देखिए, अगर आपने पिछला ध्यान हो आपके, इन्होंने क्या दिया था, द्वैतवाद। इनके पिता ने जो था वो दिया था, ये देखिए द्वैतवाद। इन्होंने इस द्वैतवाद के आगे शुद्ध और शुद्धा लगा दिया। आप यूं मान लीजिए, जब हम हमारी किसी की मृत्यु हो जाती है तो हम थोड़े समय के बाद शुद्धिकरण करते हैं और उसको कहते हैं कि भाई शुद्ध हो गया। तो इस तरह इन्होंने भी अपने पिता की मृत्यु के बाद जो संप्रदाय था उसको शुद्ध करा, मतलब उसमें थोड़ा कुछ और जोड़ा और उसको नया नाम दे दिया और उसका नाम रख दिया शुद्धाद्वैतवाद। ऐसे याद रखना है हमें यहाँ पे। और उसको दूसरा नाम दिया गया पुष्टि मार्ग। अब पुष्टि मार्ग आप ऐसे भी रख सकते हो, एक हिंदी में बहुत ही प्रसिद्ध एक लाइन है, वो देखो, आ, मतलब उसका रूपांतरण करके बता रही हूँ मैं कि देखो वो पुष्टि मार्ग को जहाज रोक जा रहो है, रोक को तो रोक लो, कुछ इस प्रकार करके पंक्ति है एक। और वो सूरदास जी के बारे में है, जब सूरदास जी की मृत्यु हुई थी तो पुष्टि मार्ग का जहाज किसको कहा गया है, यहाँ पर एक बात और स्पष्ट हो गई हमारी, और वो सूरदास जी को कहा पुष्टि मार्ग का जहाज। पुष्टि मार्ग किस संप्रदाय को कहा गया था, जो आचार्य वल्लभाचार्य ने यानी कि द्वैत शुद्धाद्वैतवाद को ही पुष्टि मार्ग कहा था। अब इसमें क्या माना इन्होंने, पूर्णानंद परब्रह्म कृष्ण की शरण में है, यानी कि श्री कृष्ण की शरण में जाकर उनकी पूजा उपासना करके अपने पिता की मान्यताओं को तो रखा ही रखा इन्होंने, उसके अलावा इन्होंने कहा कि उन्हीं की शरण में जाकर हमें परब्रह्म यानी कि उस असीम सत्ता की प्राप्ति हो सकती है, ये इनका मत था। उसके बाद अगला देख लीजिए, अगला हमारा जो है वो स्वामी हरिदासी। स्वामी हरिदासी जो थे, इनके संप्रदाय का नाम था सखी संप्रदाय। इसे हरिदासी संप्रदाय भी कहते हैं, इच्छा वाद, इच्छा द्वैतवाद भी कहते हैं। ये क्या करते थे, निकुंज बिहारी श्री कृष्ण की आराधना पर बल देते थे। और देखिए सभी है तो श्री कृष्ण के उपासक, लेकिन अलग अलग रूप है। निकुंज बिहारी श्री कृष्ण की आराधना करके ही परमात्मा को पाया जा सकता है, इनका ऐसा जो है वो नियम था। और स्वामी हरिदासी, अब हरिदास दासी भी लिखते हैं इनको, स्वामी हरिदास, हरि का दास, दास यानी कि जो है ना जो चरणों की सेवा करता हो। और यहाँ पर जो है ना सबसे जो है ना भगवान के नज़दीक कौन होता है, उसका दास होता है। हर किसी के सबसे नज़दीक कौन होती है, सखी होती है, तो सखी संप्रदाय इस प्रकार करके जोड़ लीजिए। हरिदासी तो इनसे जुड़ ही गया। अब आ गया इच्छा द्वैतवाद। अब दास की जो है ना वो क्या होती है, भगवान दास से तो भगवान से इच्छा ही कर सकता है कि मुझे ऐसा कर दो वैसा कर दो, तो इस प्रकार इच्छा द्वैतवाद इसके साथ आप जोड़ सकते हो। तो ये आप इसके साथ ऐसे जोड़ के याद कर सकते हो। उसके बाद अगला देख लिए, अगला क्या है हमारा, अगला है चैतन्य महाप्रभु, जिन्होंने स्वामी चैतन्य महाप्रभु जो थे उनका संप्रदाय था चैतन्य संप्रदाय। ये बहुत याद रहेगा, ये शायद अब की बार आया हुआ था, इसमें शायद इनकी गद्दी पूछी गई थी कहाँ थी ये। बहुत से जो है हमारे चैतन्य महाप्रभु भी राजस्थान से इनका संबंध रहा है। गौड़ीय संप्रदाय जो है इनका संप्रदाय दूसरा नाम है गौड़ीय संप्रदाय। चैतन्य तो इनके साथ जुड़ी गया, अब हो गया गौड़ीय। अब गौड़ीय मतलब गौड़ों से संबंधित चेतना कौन देता है, जो तपता है उसको हम गौड़ कहते हैं, तो यहाँ पर क्या है, चैतन्य इससे जोड़ के देख सकते हो। और ये भगवान की ब्रजेंद्र कुमार के रूप में श्री कृष्ण की पूजा करते थे। ब्रजेंद्र कुमार में श्री कृष्ण को मानते थे कि वो ब्रजेंद्र कुमार का अवतार है, यानी कि भगवान का अवतार को ब्रजेंद्र कुमार के रूप में है। ऐसे ये भी श्री कृष्ण की आराधना। अगला देखिए रामानंद। अब रामानंद जो था, जो थे हमारे रामानंद जी, इन्होंने क्या किया, उत्तर भारत में यदि राम भक्ति के प्रचार प्रसार का श्रेय जाता है तो वो रामानंद को जाता है। रामानंद के जो है ना शिष्य थे उनमें बहुत सारे निर्गुणवादी थे, बहुत सारे राम को मानने वाले थे, बहुत सारे श्री कृष्ण को मानने वाले थे। अब रामावतार संप्रदाय का आरंभ करने वाले जो है वो कौन थे, रामानंद के शिष्य थे। ये क्या करते हैं, ये पुरुषोत्तम राम की आराधना पर ही बल देते हैं और वो कहते हैं राम ही श्रेष्ठ है और उनकी शरण में जाकर ही हम भगवान को या परमात्मा को पा सकते हैं, ऐसा इनका मानना था। अब रामानंद जो है वो काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं, या यूं कहिए कि राम अवतार को श्रेष्ठ रूप दिलाने में या राम अवतार का, राम भक्ति का प्रसार प्रसार करने में किसका योगदान था, रामानंद का था। ठीक है, उसके बाद देखिए अगला, रामानंद जो ना कबीर के गुरु भी थे। स्वामी हित हरिवंश, अगला आता है हमारा हित हरिवंश। इनमें इनमें जो है वो क्या है, राधा बल्लभी संप्रदाय दिया, हित हरिवंश। अब हित मतलब प्रेम, प्रेम मतलब राधा, राधा और बल्लभ, बल्लभ मतलब श्री कृष्ण, हरि मतलब श्री कृष्ण, ऐसे करके जोड़ लीजिए। तो संप्रदाय दिया इन्होंने। लेकिन इन्होंने जैसे कि नाम है, इस नाम के अनुसार इन्होंने कहा राधा ही मुख्य है, यदि हम राधा को मना लेंगे, राधा राधे राधे जैसे आपने कई बार सुना होगा, वो राधा बल्लभी संप्रदाय की देन है। तो कहते हैं राधा को यदि हम मना लेंगे, राधा अगर हम जो ना उनको पूज लेंगे तो श्री कृष्ण तो अपने आप मिल जाएंगे। कृष्ण तो ईश्वरों के ईश्वर है, लेकिन उन तक सीधा नहीं पहुंचा जा सकता। मार्ग जो है वो राधा ही देगी, तो राधा प्रमुख है, राधा की भक्ति करो श्री कृष्ण को अगर पाना है तो। इस संप्रदाय के अनुसार ये बात कही गई थी। उसके बाद अगला देख लीजिए, अगला है हमारा विष्णु स्वामी है और इनका संप्रदाय था रुद्र संप्रदाय। विष्णु भगवान विष्णु, रुद्र भगवान शिव भगवान शिव और भगवान विष्णु एक दूसरे के मित्र है, तो विष्णु ने रुद्र संप्रदाय दिया। इस प्रकार करके इसको याद कर सकते हो आप। लेकिन इस संप्रदाय का नाम एक और था, शुद्धाद्वैतवाद था, जो हमारे पीछे भी दिया है। किसने, मध्वाचार्य के पुत्र थे वल्लभाचार्य, उनका जो वाद था वो भी शुद्धाद्वैतवाद था, इसलिए इसको रुद्र संप्रदाय करके याद रखो। और कई बार क्या होता है, शुद्धा संप्रदाय आ जाता है और नीचे जो है ना दोनों के नाम आ जाते हैं, और एक ऑप्शन ऐसे भी आ जाता है ए और बी दोनों, और हम सोचते हैं एक ही दो तो नहीं दे सकते, तो ये ध्यान रखना है, ये एक आधे ही है ऐसे जो दो जनों ने एक जैसे नाम दिए हैं, तो ये विष्णु स्वामी के भी दूसरा नाम जो है शुद्धाद्वैतवाद है इसका। लेकिन ये क्या है पूजा, वो तो क्या करते थे, श्री कृष्ण को श्रेष्ठ मान के उनकी आठ बार भक्ति करते थे या कृष्ण को परब्रह्म मानते थे। लेकिन इन्होंने अलग सा है थोड़ा सा इनका। नरसिंह अवतार की पूजा आराधना पर बल दिया है। ये कहते हैं भगवान का जो नरसिंह अवतार है वो दुष्टों का दमन करता है और वही मुक्ति दिला सकता है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, विष्णु का अवतार ही नरसिंह अवतार था, इस प्रकार आप इनके साथ जोड़ लोगे और ये याद रखोगे, याद रहेगा। तो ये तो थे हमारे कुछ प्रमुख प्रमुख संप्रदाय और जिसके देने वाले थे उनकी है तो बहुत सारे, लेकिन जो मुझे इंपॉर्टेंट लगे और जो बात इंपॉर्टेंट थी वो हमने यहाँ पे की है। उसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं तो पूरे भक्ति काल को जिसको स्वर्ण युग कहा है उसको दो भागों में बांटते हैं हम। कौन से कौन से दो भाग? पहला तो निर्गुण भक्ति है और दूसरा सगुण भक्ति है, ये दो प्रकार के हैं। अब निर्गुण भक्ति कौन सी है? निर्गुण भक्ति में क्या होता है, भगवान का कोई रूप आकार नहीं होता। वो कहते हैं उसमें भी दो धाराएं हैं आगे निर्गुण की भी, एक तो संत काव्य धारा और दूसरी सूफी काव्य धारा या सूफी काव्य परंपरा। संत कवि तो यूं मानते हैं भगवान आत्मा में बैठा है, उसको कहीं ढूंढने की जरूरत नहीं, जैसे कि कबीरदास जी थे। वो कहते कि इधर उधर क्यों खोज रहा है, भीतर बैठा तो वो तुम्हारे भीतर बैठा हुआ है, उसको वहां से ढूंढो, इधर उधर खोजने का क्या फायदा। और सूफी कहते हैं कि जो सुंदर चीजें हैं उनमें भगवान बसता है और सुंदरता सबसे सुंदर चीज है प्रेम, तो प्रेम के माध्यम से ही भगवान को पाया जा सकता है। वो भी किसी भी जो ना मूर्ति या कोई मंदिर मस्जिद जो है उनमें विश्वास नहीं करते, वो प्रेम में विश्वास करते हैं। तो ये दोनों हैं हमारे किसके, ये इसके हैं निर्गुण भक्ति के, ये वाला और ये दोनों निर्गुण भक्ति के हैं, ठीक है। अब इसके बाद जो है अगला आता है हमारा दूसरा सगुण भक्ति काव्य परंपरा। दूसरी कौन सी थी? सगुण, ये वाली हमारी। अब इसकी जो है पहली आती है हमारी जैसे राम काव्य परंपरा और फिर आती है हमारी कृष्ण काव्य परंपरा, यानी कि दो काव्य परंपराएं हैं। सगुण भक्ति मतलब कोई भगवान का रूप आकार प्रकार मान के उसकी पूजा करना, उसको सगुण भक्ति कहते हैं। अब जो राम भक्त थे, राम परंपरा को मानने वाले थे, वो तो राम को मान के श्रेष्ठ उनकी पूजा करते हैं, और कृष्ण भक्त कवि थे वो कृष्ण को ही ब्रह्म ब्रह्म का अवतार मान के परब्रह्म का उनकी पूजा करते हैं और मूर्ति पूजा पर भी बल देते हैं, मंदिरों को भी विशेष स्थान दिया जाता है। तो ये सगुण काव्य की दो काव्य धाराएं थी। अब यूं लगा लीजिए कि कृष्ण काव्य धारा और राम काव्य धारा ने हिंदी जो हमारा था ये भक्ति काल, इसको बहुत ज़्यादा समृद्ध किया। इनमें दो नाम विशेष तौर पे आते हैं, राम काव्य में तुलसीदास का आता है और कृष्ण काव्य में सूरदास का आता है। इसका मतलब ये नहीं है कि औरों ने नहीं किया, औरों ने भी बहुत किया, लेकिन इनका काव्य जो है दोनों का वो बहुत ही उच्च श्रेणी का है। और इन दोनों की जो है आमतौर पे हमारे हिंदी साहित्य में कई बार तुलना भी की जाती है, दोनों में कौन श्रेष्ठ है, दोनों ही श्रेष्ठ है। राम काव्य परंपरा की यदि बात करें तो तुलसीदास जी ने जो है रामचरितमानस जैसा ग्रंथ दिया, रामचरितमानस जो अवधी भाषा में लिखा गया, बेशक आप नोट कर लो इन चीज़ों को क्योंकि ये चीज़ें भी पूछी जा सकती हैं इनसे संबंधित। और कृष्ण काव्य धारा की बात करें तो इनमें जो है सूरदास का नाम आता है पहले। सूरदास जी ने जो है वो ब्रज भाषा में लिखा। सूरदास की भाषा कौन सी थी? ब्रज भाषा थी। और इनका एक ग्रंथ है सूरदास का जो सबसे बड़ा है, जिसमें सवा लाख पद है इनके, और उसका नाम है सूरसागर।
ये मुख्य तीन रचनाएं हैं इनकी, सूर सागर, सूर सरावली और साहित्य लहरी। लेकिन सूर सागर जो है वो सबसे प्रमुख है, ये ध्यान देना इनका, सूरदास का, ब्रज भाषा इनकी। अब दूसरी यदि हम बात करें राम काव्य परंपरा की, तो इसमें सबसे बड़ा जो नाम आता है वो आता है तुलसीदास जी का। अब तुलसीदास जी के बारे में तो हमने पहले भी काफ़ी कुछ पढ़ा है, हिंदी वालों ने तो बहुत कुछ पढ़ रखा तुलसीदास के, आम बच्चों के लिए ये नई चीज़ हो सकती है, लेकिन तुलसीदास को दसवीं तक तो हमने पढ़ा ही था। अब तुलसीदास जो थे इन्होंने बहुत सारे ग्रंथ, लगभग इनके चौबीस ग्रंथ ऐसे हैं जो बहुत विभिन्न आचार्य कहते हैं कि ये प्रमाणिक है। और उन प्रमाणिक ग्रंथों में यदि बात करते हैं तो एक तो बात आती है रामचरितमानस की, ध्यान देना रामचरितमानस है। अगर रामायण की बात आ जाती है तो वो वाल्मीकि जी की है और संस्कृत में लिखी गई है, लेकिन जब रामचरितमानस की बात आती है तो ये तुलसीदास जी का है और ये है अवधी भाषा में लिखा गया है, यानी कि इसकी भाषा जो है वो कौन सी है, रामचरितमानस की अवधी भाषा है। तो ये होगी स्पष्ट कृष्ण काव्य परंपरा। और अब कृष्ण काव्य परंपरा में जो है ना, वो पीछे हमारे एक गुरु आए थे वल्लभाचार्य जी, उन्होंने अष्टछाप की स्थापना की थी जिसमें आठ कवि थे, उनका भी कई बार जिक्र हो जाता है उन आठ कवियों का भी। तो ये थोड़ा मोटी मोटी चीजें हमें ध्यान देनी है। उसके बाद दूसरी बात आती है संतों में। संत कवि जो थे उनमें कबीर का नाम विशेष स्थान रखता है। कबीर जी वैसे तो अनपढ़ थे, उन्होंने लिखा कुछ नहीं है, ध्यान देने की जरूरत है। उन्होंने गाया है, उन्होंने अपनी लेखनी से कुछ नहीं, उन्होंने स्वयं के बारे में कुछ लिखा लिखा भी है, स्वयं के बारे में कहा भी है कि मसी कागज छुओ नहीं, वो कहता है मैंने कभी लेखनी हाथ में नहीं ली और कागज मैंने छुआ नहीं। तो वो अनपढ़ थे, गाते थे और इधर उधर घूमते रहते थे, हरफन मौला प्रवृत्ति के थे, घुमक्कड़ थे, तो जहाँ जाते जो शब्द अच्छे लगते वही अपनी साखियों में और शब्दों में प्रयोग कर लेते थे। इसलिए उनकी भाषा जो थी उसको सधुकड़ी या खिचड़ी भाषा कहते हैं, सधुकड़ी या खिचड़ी भाषा है उनकी, काफ़ी सारी भाषाओं का मेल है उसमें। लेकिन देखिए जो कबीरदास की रचनाएं हैं वो बीजक नामक ग्रंथ में संग्रहित है। कौन सा ग्रंथ है? बीजक। साखी और शब्द और रमैनी, इनके इसके तीन भाग है। तो ये किसने है, इनके एक शिष्य थे धर्मदास, उन्होंने जो है इसको संग्रहित किया था और बीजक में छपवा दी थी उनकी रचनाएं। तो ये ध्यान देना है हमें, ठीक है। उसके बाद जो है तो कबीरदास में जो ना खंडन की प्रवृत्ति बहुत थी, संत कवियों में सब में थी, लेकिन कबीरदास जी में बहुत ज्यादा थी। वो ना तो हिंदू की रखते थे ना मुसलमान की, जो चीज उनको अच्छी नहीं लगती वो खंडन करते थे। वो कहते थे कि अगर पत्थर पूजे हरी मिले तो मैं पूजू पहान, इस प्रकार की बात करते थे वो। तो यहाँ पर देखिए दो फिर निर्गुण में नाम आता सूफियों का। सूफियों में यदि बात करें तो सूफियों में मंझन जो है वो कुतुबन बहुत सारे हैं, लेकिन जायसी का नाम विशेष आदर के साथ लिया जा सकता है। जायसी का महाकाव्य है पद्मावत। क्या है? पद्मावत, जो जिसपे पद्मावत फिल्म भी पद्मावती करके बनी थी, बाद में पद्मावती नाम रखा गया उसका। तो इनका जो ग्रंथ पद्मावत है ये एक विशेष स्थान रखता है। अब पद्मावत की भाषा भी ध्यान रखना, क्या है पद्मावत की भाषा? अवधी है, अवधी भाषा में लिखा गया है पद्मावत।
और ये जो ना अलग अलग खंडों में विभक्त है, इसमें सारी चीज प्रतीकात्मक रूप में है, है तो ये प्रेम कथा एक, लेकिन प्रेम कथा ना होके इसको प्रतीक रूप में, आध्यात्मिक रूप में देखा जाता है, यानी कि सारी चीजें किसी और का प्रतीक है तो प्रतीकात्मक रूप में लिखी गई है, तो ये ध्यान रखने की जरूरत है। उसके बाद है राम भक्त कवियों में तुलसी श्रेष्ठ है, ये बात होगी हमारी रचना। एक विनय पत्रिका है तुलसीदास जी की, वो कहते हैं कि राम को एक चिट्ठी लिखी थी तुलसीदास ने, वो विनय पत्रिका के रूप में है और उसमें दास्य भक्ति की जो है वो राम की कौन सी भक्ति है, देखिए भक्ति के नौ प्रकार होते हैं। इसकी जो तुलसी की राम के प्रति जो भक्ति है वो दास्य भक्ति है, यानी कि दास की। और जो सूर की जो है, सूरदास जी की जो बात आई थी, सूर की भक्ति है वो सख्य भाव की है, यानी कि सूर एक सखा के रूप में श्री कृष्ण के हैं और वो दास अपने आप को कुत्ता कहता है, कुकर कहता है, सूअर कहता है, मतलब कुछ भी कहता है तुलसीदास, लेकिन तुल सूरदास जी ऐसा नहीं कहते। सूरदास जी जो है एक सख्य भाव में उनकी भक्ति करते हैं। उसके बाद देखिए ये बात होगी अष्टछाप के कवि श्रेष्ठ माने जाते हैं, जिसमें सूरदास भी एक थे। अष्टछाप के आठ कवि थे, उनमें सूरदास एक थे। चार तो थे मध्वाचार्य के शिष्य और चार थे वल्लभाचार्य के शिष्य। उसके बाद देखिए हम मोटी मोटी प्रवृत्तियों की बात कर लेते हैं कि संतों की प्रवृत्तियां क्या थी। एक ईश्वर के उपासक थे, आडंबरों का खंडन करते थे। एक चीज है गुरु की महिमा पर बल देते थे। क्या देते थे? गुरु की महिमा पर बल। और ज्ञान को ही श्रेष्ठ मानते थे, कहते कि ज्ञान अगर प्राप्त हो गया तो भगवान अपने आप मिल जाएगा। जाति प्रथा का विरोध करते थे। उस समय सोलहवीं शताब्दी में हमारे देश में जाति प्रथा चरम सीमा पर थी, लेकिन उस समय जो हमारे संत कवि थे वो जाति प्रथा के विरोधी थे, ध्यान रखना। एक और चीज है इनकी, नारी को नरक का द्वार मानते थे। ये कहते नारी तो माया है और माया तो नरक का द्वार है, अगर नारी के चंगुल में फंसोगे तो आप नरक के द्वार पे जाओगे, ऐसा मानना था। इन पर जो छाप थी वो किसकी थी? अद्वैतवाद की छाप थी, यानी कि शंकराचार्य का जो अद्वैतवाद था उसका प्रभाव इन पर स्पष्ट देखा जाता था। भाषा इनकी अपरिष्कृत थी, यानी कि बेमेल खिचड़ी भाषा थी, कहीं से भी कोई शब्द उठा लिए, कोई साहित्यिक भाषा का इनको ज़्यादा ज्ञान नहीं था, ना ही ये उसका प्रयोग करते थे, जो मन में आया वो बोल दिया, वो लिख दिया, इस प्रकार के कवि थे। उस प्रकार उसके बाद आता है नाम सूफियों का। सूफी काल की क्या प्रवृत्ति थी? ईश्वर निराकार है, वह जगत की सुंदर रचनाओं में है और ईश्वर का अंश उसमें जड़ तथा आध्यात्मिक दोनों अंश है। इस संसार में जड़ भी है और आध्यात्मिक है। जड़ अंश को नफस, ये ध्यान देना अब की बार पूछा गया था, इसलिए मैंने ये ऐसे इनको चीजों को उठाया है। पेपर में था एक, कौन से में था, इसमें ही सचिव के पेपर में। आध्यात्मिक जड़ को रूह है, आध्यात्मिक को क्या रूह है, आध्यात्मिक अंश को। मानवीय गुणों का नाश करना फना है, नाश मतलब फना हो जाना, फना हो जाना मतलब कुर्बान हो जाना। और ईश्वरीय गुणों की प्राप्ति बका है। चार अवस्थाएं हैं, नंबर एक नफस, नंबर दो रूह है, नंबर तीन फना और नंबर चार बका। यानी कि गुणों, ईश्वर के गुणों की जब प्राप्ति मनुष्य कर लेता है तो वो बका को प्राप्त होता है। और गुरु की सहायता से ये मिल सकते हैं, बिना गुरु की सहायता से नहीं मिलते। यानी कि गुरु के महत्व को इन्होंने भी, सूफियों ने भी माना है। अब गुरु हर इनकी रचनाओं में मिलेगा, जैसे पद्मावत में जो था वो गुरु के रूप में तोता दिखाया गया था, तोते को एक गुरु के रूप में दर्शाया गया था। तो ये देखिए, लेकिन वो कहते हैं कि शैतान जो है इस मार्ग में बाधा है, जो भगवान को मिला दे उस मार्ग में बाधा कौन है? शैतान। जैसे उसमें जो था शैतान किसका पर्याय था? जो उनका राजगुरु था वो शैतान का पर्याय था पद्मावत में, अगर आपने फिल्म देखी हो या पढ़ा हो तो। तो ये ध्यान इसमें जो है वो सूफियों की ये चार चीजें हैं। उसके बाद अगला देख लीजिए, अधिकतर कवि, सूफियों की एक और विशेषता है, अधिकतर कवि क्या थे? मुसलमान थे, धार्मिक कट्टरता उनमें नहीं थी। ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ मुस्लिम धर्म के बारे में ही लिखते थे या पढ़ते थे या मुस्लिम को श्रेष्ठ मानते थे, ऐसा नहीं था, यानी कि धार्मिक कट्टरता नहीं थी उनमें। कथानक रूढ़ियों का वर्णन है। कथानक रूढ़ियां क्या होती है? जो बातें पुरानी कथाओं से चलती आ रही है उनको कथानक रूढ़ियां कहते हैं। तो उनके जो काव्य थे उनमें उसका भी प्रयोग था। अब श्रृंगार रस की प्रधानता थी। पिछले में भी अगर हम बात करें तो उसमें भक्ति रस की प्रधानता है, और अगर भक्ति रस ना आता है तो श्रृंगार रस का भक्ति भाव है उसकी प्रधानता है। प्रबंध काव्य लिखे गए, उसमें सारी तरह के अगर हम सगुण भक्त की बात करें तो उसमें महाकाव्य भी लिखे गए, प्रबंध काव्य भी लिखे गए और मुक्तक काव्य भी लिखे गए। इसमें भी सारी तरह के लिखे गए, लेकिन ज्यादातर प्रबंध काव्य लिखे गए। कहानी को बाट बांधा गया, यानी कि एक ही कहानी के और छोर सारे उसमें लिए गए। और अवधि भाषा का अधिक प्रयोग हुआ। प्रेम, विरह और सौंदर्य, इन तीन चीजों की त्रिवेणी रही इसमें। प्रेम था, विरह था और सौंदर्य था, क्योंकि सौंदर्य से ही तो भगवान, सौंदर्य में ही तो भगवान का अंश देखते थे वो। और चरित्र चित्रण में नायक नायिकाओं के साथ समकालीन परिस्थितियों का विशेष वर्णन है। उस समय जो सामाजिक राजनीतिक जो परिस्थितियां थी उनका विशेष वर्णन किया गया है। तो इस प्रकार हमारे सूफी कवि थे। तो ये जो है हमारे भक्ति काल की जो मुख्य मुख्य चीज़ें थी वो मैंने यहाँ पे ली है। हो सकता है कोई एक आधी चीज़ छूट गई हो, तो इतनी आप करो, काफ़ी चीज़ें कवर हो जाएगी आपकी। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा, आपने लाइक भी किया होगा, शेयर भी किया होगा और सब्सक्राइब भी किया होगा। तो दूसरे टॉपिक के साथ फिर से हम हाजिर होंगे। अगला टॉपिक रीति काल है। देखिए मैं तो इसको विस्तार पूर्वक करवा सकती हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि आम जो बच्चे पढ़ने वाले हैं उनके लिए मोटी मोटी चीज़ें ही बहुत है, इतना जान लेना। तो देखते रहिए, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।